श्री गनेशा या नमाहा, नमस्कार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे देनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उसी साब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है चलिए देखते हैं ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुण्ली में नौए भाव में रहेंगे दोस्तो ये दिन आपके लिए भागे शाली रहेगा इस समय में कर्म कम और लाब ज्यादा के योग बन रहे है इस समय में आपको भागे का अच्छा साथ मिल रहा है इस समय में आपका हर काम भागे के भरोसे पूरा भी हो सकता है इस दिन आप लखी रहोगे अपने लख को आजमाने का ये आपके लिए सही समय रहेगा अगर आप कही घूमने के लिए जानना चाहते हैं, तो भी समय आपके लिए यादगार सिद्धोगा, इस दिन धार्मिक यात्राय भी हो सकती हैं, इस समय में विदेश सेटलमेंट के भी योग बने हुए हैं, अगर आप विदेश में सेटल होना चाहते हैं, तो इस दिन शुर इस समय में आपके परिवार की ओर से भी आपको पूरा सपोर्ट प्राप्थ होगा इस समय में आपको परिवार का सुख मिलेगा संतान सुख मिलेगा और दामपत्य सुख भी इस दिन आपको जरूर प्राप्थ होगा अगर भाईयों के बीच कोई अनबन चल रही थी तो इस स Students के लिए भी ये समय हर तरह से अच्छा रहेगा, भाग्य और कर्म दोनों का सपोर्ट इस समय में Students को मिलने वाला है, कम समय में आप ज्यादा अच्छी पढ़ाई कर पाओगे, competitive exams देने वालों के लिए भी ये समय उत्तम है, इस दिन आपकी सारी चाय पूरी हो सकती है, आपक किसे स्वस्त्र होगे, मन में प्रसन्दा रहेगी और energy से भरपूर दिन रहेगा, किसी पूरानी स्वास्ते परिशानी से परिशान है, तो उसका इलाज भी इस समय में मिल सकता है, दोस्तों चंद्रमा मन का कारख है, और चंद्रमा की मजबू स्थिति आपके मन को प्रसन र करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इस दिन शुब अंक रहेगा तीन अंक दोस्तों इस दिन सुबह टहलने जरूर जाए अपनी फिटनेस पर हमेशा ध्यान रखे हमारी सोच पर हमें नियंत्रन रखना काफी जरूरी होता है जो हम आज सोचते हैं वही हमा वाद जरूर कहें दोस्तों इस राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा